अब बात करें मैम अगर ऑफलाइन क्लासेस की और ऑनलाइन क्लासेस की तो बच्चों ने दोनों तरह की पढ़ाई एक्सपीरियंस कर ली है तो आपको क्या लगता है उनकी पढ़ाई के लिए बेस्ट क्या रहता है, ऑनलाइन क्लासेस या ऑफलाइन क्लासेस?
बच्चों का ऑफलाइन स्टडी बेस्ट है। उसका रीज़न ये है, ऑनलाइन स्टडी हमने भी कराया, बहुत सी स्कूल्स ने कराया, तो ऑनलाइन के अंदर थर्टी और फोर्टी परसेंट बच्चे जो है वही प्रेजेंट हो पाते हैं। सिक्सटी परसेंट बच्चे ऑनलाइन अटेंड नहीं करते। उसके बहुत सारे रीज़न है। मे बी उनके पास फ़ोन नहीं हो, मे बी फ़ोन हो लेकिन पेरेंट्स देना नहीं चाहे, मे बी जब उसके पास फ़ोन हो और वो स्टडी के बजाय और कुछ देखने को ज़्यादा वैल्यू दे। तो मैं ये समझती हूँ कि अगर ऑफलाइन स्टडी होता है और कंटिन्यूसली जब बच्चा स्कूल आता है तो टीचर के सामने वो स्टडी करता है, टीचर्स का उसके ऊपर आई कांटेक्ट रहता है, रेगुलरली उनकी कॉपीज चेक होती है और उसके बाद जब टीचर्स को लगता है कि ये बच्चा कहीं ना कहीं ब्रेक हो रहा है या कहीं ट्रैक से भटक रहा है तो टीचर उसको वापस मोटिवेट करके उसको ट्रैक पे ले आता है। ऑनलाइन स्टडी के अंदर ऐसा नहीं होता। टीचर्स ज्यादा से ज्यादा बच्चों को फोन कर सकते हैं, लेकिन घर जाके पढ़ाने से रहे, बराबर कॉपीज चेक करने से रहे। तो ऑफलाइन जो स्टडी होता है उसमें बच्चा बंधा हुआ रहता है, उसमें बच्चे को डायरेक्टली अगर देखा जाए six to seven hours schools में देने होते हैं, जिसमें बच्चों का स्टडी, बच्चों की मोटिवेशनल क्लासेस, संस्कारों के साथ स्टडी, वीडियोस के साथ स्टडी बराबर होती रहती है। तो हम लोग ये समझते हैं कि ऑनलाइन की अकॉर्डिंग अगर ऑफलाइन स्टडी को वैल्यू दी जाए तो ये बेस्ट है बच्चों के लिए भी, पेरेंट्स के लिए भी और टीचर्स के लिए भी।
बिल्कुल मैम, मेरे ख्याल से डिसिप्लिन के साथ साथ पढ़ाई के अलावा बहुत सारी चीजें बच्चे सीख पाते हैं ऑफलाइन क्लासेस में। वेल, आगे जानेंगे great Satyam academy senior secondary school.